हेलो दोस्तों, वेलकम माय चैनल. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और वैकेंसी का रिजल्ट आउट हो गया। जैसा कि आप देख रहे हैं, कंटिन्यू दो तीन दिन से कंटिन्यू रिजल्ट अपलोड हो रहा है बीआरओ की तरफ से, क्योंकि वैकेंसी लगातार लगी हुई है तो बीआरओ भी अपना प्रोसेस जल्दी कर रहा है। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DVRMT OG, okay, जो कि ड्राइवर मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ओजी की है पोस्ट थी, जिसमें अब इसमें देखेंगे हम लोग कि किस एडवर्टाइजमेंट की वैकेंसी थी, कितनी वैकेंसी थी और कितनी कट ऑफ लगी हुई है, कितने कैंडिडेट को बुलाया है और मेन बात की आप लोगों का फिजिकल और ट्रेड टेस्ट कब होने वाला है। ठीक है, एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा सभी भाई से जो मेरी वीडियो देख रहा है, अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, और अगर वीडियो की जो इन्फॉर्मेशन है अच्छी लगी हो तो आप लाइक बटन ज़रूर दबाएँ। ओके, स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं। ये जो लिस्ट है आपकी रिटन एग्ज़ाम हुआ था उसके बेस पे लगी हुई है। ठीक है, तो एडवर्टाइजमेंट नंबर था zero four twenty twenty two, total vacancy थी नाइन और ट्रेड जैसा कि आपको पता है ड्राइवर मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ओजी की वैकेंसी थी, जिसमें यू आर एस सी और ओ बी सी की वैकेंसी थी। ठीक है, इसका रिटन एग्ज़ाम 26 मई को हुआ था 2023 को। और जैसा कि आप लोगों को पता है बीआरओ अपने home centre BRO school and centre Pune में ही एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। ठीक है, अब कुछ इंस्ट्रक्शन है जो कि सभी कैंडिडेट को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। अब देख लेंगे, पहले पॉइंट में बताया है कि जो ये भर वैकेंसी थी एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो चार दो हज़ार बाईस के तहत निकाली गई थी, जिसका रिटन एग्ज़ाम 26 मई 2023 को बीआरओ सेंटर स्कूल पर लिया गया था। ठीक है, सेकंड पॉइंट में बताया गया है कि candidate based on written exam marks have been provisionally shortlisted further qualifying physical efficiency test and practical test. Okay, इसमें बताया कि जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए उन्हें आगे के प्रोसेस के लिए क्वालिफाई किया गया है, जैसा कि प्रैक्टिकल और फिजिकल होने वाला है। ठीक है, फाइनल मेरिट लिस्ट उनकी डिक्लेयर की जाएगी आफ्टर फिजिकल और ट्रेड टेस्ट के बाद, जो कि आपका फाइनल सिलेक्शन की तरफ ले जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है उसमें बताया गया है कि जो आपका कट ऑफ लगा है वो रिटन एग्ज़ाम के बेस पर ही कट ऑफ लगाया गया है और नीचे जो लिस्ट दी गई है, जो लिस्ट बनी हुई है उसमें अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में नाम लिखे हुए हैं। ठीक है, सबसे पहले अब इसमें बात करेंगे कैटेगरी की, किस कैटेगरी में कितना परसेंटेज पर मेरिट गई हुई है। सबसे पहले देखेंगे यू आर कैटेगरी में 72% पे लगी हुई है मेरिट, और वहीं एससी में 64% पर और ओबीसी में 67% पर मार्क्स लगी है।
उसके नीचे एक नोट करके एक पॉइंट दिया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बताया है जो कैंडिडेट इसमें शॉर्टलिस्टेड हुए और वो आगे के प्रोसेस के लिए क्वालिफाई किए हैं, ठीक है। वो अपने आप को फाइनल सिलेक्शन ना समझे, वो आगे की जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है उसके लिए क्वालिफाई हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेंगे जो कि पॉइंट इंपॉर्टेंट है, वो पॉइंट है फोर नंबर, ठीक है। आप लोगों को बताया गया है कि आपको जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और प्रैक्टिकल टेस्ट है होने वाला है, वो आपको रिटन एग्जाम के बेस पर शॉर्टलिस्टेड किया गया है। और जो आपने एप्लीकेशन भरते समय एड्रेस दिया था B R O B R O को, उसी एड्रेस पे आपका जिस पे रिटन एग्ज़ाम का कॉल लेटर आया था उसी एड्रेस पे, सेम एड्रेस पर आपका कॉल लेटर आने वाला है वाई पोस्ट ऑफिस। इसलिए आपको हिदायत दी जाती है कि आप लोग अपने पोस्ट ऑफिस से टच में रहें, जिससे आपका कॉल लेटर आपको टाइम से मिल जाए। ओके, अब पॉइंट नंबर फाइव में देखेंगे, इसमें प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल और फिजिकल टेस्ट के डेट के बारे में बताया गया है, जिसमें आपको 6 जुलाई 2023 को 9 बजे आपको रिपोर्टिंग करना है। जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हुए हैं वो B R O school and centre पे अपना 6 जुलाई 2023 9 बजे रिपोर्टिंग दे देना है, ठीक है। और फिर इसके बाद आपका फिजिकल होने के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होगी, जो कि फिजिकल और प्रैक्टिकल टेस्ट के होने के बाद होगी और वो भी रिटन एग्ज़ाम के बेस पर ही होंगी। उसमें आपका प्रैक्टिकल और फिजिकल का कोई मेरिट लिस्ट से संबंध नहीं है, केवल आपका क्वालिफाइंग नेचर का होने वाला है, ठीक है। सिक्स में आप देख लेंगे, सिक्स में बताया गया है जो कैंडिडेट इसमें प्रेजेंट नहीं हुए, टाइम से अगर नहीं हो पाते हैं, एब्सेंट रहते हैं, तो वो आगे के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। उन्हें फेल मान लिया जाएगा और वो कैंडिडेट आगे कोई क्लेम भी नहीं कर सकते कि मुझे फेल क्यों कर दिया है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग टाइम से पहुंच जाएं। अब देख लेंगे जो कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम आया है, मेरे चैनल के माध्यम से उन सभी भाइयों को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं, ठीक है। अपनी तैयारी करें और कितने कैंडिडेट को बुलाया यहाँ पे हम लोग देख लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे टोटल कैंडिडेट को बुलाया eighty, sorry thirty two candidate को कॉल किया है फिजिकल और प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए, ठीक है। और इससे नीचे वाले कैंडिडेट हैं वो उनका स्कोर कम रहा, इसलिए उनका इस लिस्ट में नाम नहीं आ पाया। और उनसे मैं एक ही बात कहना चाहूँगा, अगर आप लोग बीआरओ में अपनी सेवा देना चाहते हैं तो आप अपनी मेहनत पर कंटिन्यू काम करते रहें, जिससे आगे वैकेंसी आती रहेंगी और आप लोग उसमें आपको मौका मिलता रहेगा, ठीक है। और जो भाई मेरे चैनल से जुड़े हैं, ठीक है, तो लाइक शेयर ज़रूर करें और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखा है टेलीग्राम ग्रुप का।